Hello and welcome to RLR Excel Network, मैं हूँ आपका दोस्त और आज की इस amazing वीडियो में मैं आपको सीखाऊंगा कि कैसे आप Excel के अंदर number system या फिर number format options का use करना सीख सकते हैं जिया number format या फिर number system Excel के अंदर एक ऐसा तरीका होता है जिससे आप अपनी sheet के अंदर अगर कोई भी data type करते हैं, कोई भी number type करते हैं, तो आप उसको किस format में दिखाना चाहते हैं, यह आप number formatting system के help से दिखा सकते हैं यह बहुत खुबसूरत feature होता है आपके Excel के अंदर और आप इस number formatting options की मदद से अपने data को general में, numbers में, date में, time में, currency में, accountancy में, जैसे भी आप दिखाना चाहें, दिखा सकते हैं और इस video के अंदर हम detail में एक से लेकर सभी options का use करना सीखेंगे so number जो system होता है, वो हमारे Excel के home tab के अंदर होता है, देखेंगे आप यहाँ पर एक numbers का group है, जहाँ पर यह सारे features available हैं अगर आप इस general के साथ में, इस pointer के उपर click करेंगे, तो आप देखेंगे, यहाँ पर बहुत सारे options आ रहे हैं, हम इन सभी options का detail में use करना सीखेंगे तो चलते हैं अपने number format के उपर और use करना सीखते हैं, जिसमें सबसे पहला जो option होता है, वो होता है general जनरल यानि कि यहाँ पर लिखा हुआ है no specific format, मतलब कि अगर आप Excel की sheet के अंदर अपने cell में कुछ भी type करते हैं, तो जैसे आप type करते हैं, वैसे ही अगर आप दिखाना चाहा रहे हैं, तो उसके लिए आप general options का use कर सकते हैं by default Excel के अंदर जितने भी cells मौझूद होते हैं, वो सारे के सारे general format या फिर किसी भी एक specific format में define नहीं होते हैं, वो एक default format में होते हैं, यानि कि अगर आप कोई चीज type करते हैं, तो आप जैसे type करते हैं, वैसे ही आपकी sheet के अंदर नजराता है, जैसे माली जे मैं अपना नाम type करता हूं, तो आप देखेंगे, मैंने अपना नाम type किया और वो ऐसे ही दिखा रहा है, for example के लिए मैंने कोई number type किया, तो आप देखेंगे कि वो number भी ऐसे ही दिखा रहा है, यानि कि general format का मतलब होता है, कोई भी format नहीं, जैसा type किया है, वैसा ही दिखा है, उसको बोलते ह हम general format, ठीक है, इसको मैं delete करता हूं, उसके बाद होता है number format, यहाँ पर जब मैं आपके नीचे यहाँ पर click करूँगा, तो यहाँ पर आप देखेंगे second number पर आएगा number format, यह number format क्या होता है, इसके लामा आकर आप देखेंगे, तो यहाँ पर कुछ options आ रहे हैं, और इसके ल number format के अंदर more number format के उपर click करेंगे, तो आपके सामने यह tab खुल कर आ जाएगी, जहां से हम formatting करना शुरू करेंगे, इस tab को लाने के लिए आप चाहें, तो control और ऊपर keyboard के अंदर जो 123 keys होती है numerical, वहाँ से आप one press करें, तो भी आपके सामने यह जो pop-up window है, यह जो tab window है, वो जाएगी, ठीक है, तो चलते हैं हम अपने data के ऊपर number format का use करना सीखते हैं, उसके लिए मैं क्या करता हूँ, कुछ numbers टाइप कर दिता हूँ, numbers आपके मैं अलग-अलग टाइप करूँगा, कुछ positive number भी type करूँगा, और कुछ negative number भी type करूँगा, जैसे मैंने negative number type किया, कुछ मैंने positive number type कर दिया, ठीक है, मैं इसको दुबारा से जो है, copy कर देता हूँ, हर जगत दिखाने के लिए, मैंने same number को दुबारा copy कर दिया, अब इसके ऊपर number formatting को apply करते हैं, तो इसके लिए मैं क्या करता हूँ, अपने data को select करता हूँ, select करने के बाद मैं क्या करूँगा, control औ या भी मैंने आपको बता है कि general का मतलब no specific format जैसा data वैसा ही format वो दिखे, इसके नीचे होता है आपका number format, number format के उपर आप जैसी click करते हो, तो आपके जो बीच वाला page होता है, उसके अंदर कुछ options आ जाते हैं, जिनमें से एक आरा है sample, sample का मतलब आपने ये जो data पीछे select किय हुआ है, इस data के अंदर जो पहला आपने cell के अंदर लिखा हुआ amount था, उसी को उसने उठा लिया और as a sample आपको denote कर रहा है, अब denote करने के साथ साथ यहाँ पर एक option आ रहा है decimal places, यानि कि आपने ये जो data type किया है, अगर आप चाह रहे हैं कि इन data के साथ में points के बाद दो zero भी दिखाएं, तो आप वो भी दिखा सकते हैं, आप कितने zero दिखाना चाह रहे हैं, या zero ही नहीं, ज़रूरी है कि zero है, आप decimal के बाद कितने points दिखाना चाह रहे हैं, वो भी आप दिखा सकते हैं, अगर आप चाहें तो यहाँ से decrease और increase भी कर सकते हैं, जैसे आप increase और decrease कर लगता हूं उसके बाद मैं okay करता हूं जैसे मैंने okay कि आप देखेंगे कि अपने आप इन digits के पीछे points के बाद 2-0 लग चुके हैं तो अगर आप चाहें तो 2-0 लगा सकते हैं तो जितनी भी जरूरत है उतनी 0 आप लगा सकते हैं उसके बाद मैं दुबारा control 1 करता हूं और next options को समझते हैं जहां पर लिखावा है use 1000 separator मतलब कि जैसे आपने यहां पर जो यह number लिखावा है यह number जो है अगर आप पढ़ने जाएंगे तो पढ़ने में आपको बहुत दिक्कत होगी तो अगर आप चाहें तो अपने data के अंदर commas का use कर सकते हैं जिससे आप अपने numbers को identify करके easily पढ़ सकते हैं जैसे normally आपको पता होगा कि हर 1000 के बाद comma लगता है जिससे आपका data अच्छा दिखता है और पढ़ने में आसानी होती है तो अगर मैं इसके उपर check mark लगा दूँगा तो आप देखेंगे sample के अंदर कि आपका जो data है उसके अंदर हर 1000 value पर comma लग चुक Excel के अंदर hash hash का option अप्षा का option तभी आता है जब आप अपने case के अंदर किसी एक aise number को लिख देते हैं जोकि आपके उस cell के अंदर capable नहीं होता है यानि की उस cell के अंदर adjust नहीं हो पाता है तो आप क्या कर सकते हैं अपने cells की width को बढ़ा सकते हैं आप ऐसे कर सकते हैं तो आपके cells की width है वो बढ़ जाएगी या फिर आप ये भी कर सकते हैं कि अपने cells की pointer के उपर जब आप click करेंगे तो आपका जो mouse का cursor वो plus में convert हो जाएगा और जै कीते हैं next options का जहां पर दिख रहा है negative numbers यानि कि आपके इस data के अंदर कोई अगर negative value होती है तो आप उसको कैसे denote कराना चाहेंगे पहला option है कि minus के साथ denote कराना चाहेंगे जैसा कि मैंने अभी दिखाया था दूसरा है कि क्या आप उन cells को जो है red color में denote कराना चाहेंगे तीसरा है कि क्या आप उन cells को जो है bracket के अंदर दिखाना चाहें और चौथा option है क्या आप उनको bracket के साथ red color में दिखाना चाहें आप जो भी formatting यूज़ करेंगे उसके हिसाब से आपके data के उपर apply हो जाएगी जैसे मैं ये वाला option चूज़ करता हूँ bracket के साथ साथ red color में अब मैं ज चुकी है ठेक है तो यह आप अपने हिसाब से जिस भी formatting में apply करना चाहते हैं उस format में आप apply करना सीख सकते हैं उसके बाद next जो option होता है उसको बोलते है currency currency का मतलब होता है कि अगर माल लेजिए आप कोई value type करते हैं कोई number type करते हैं तो उसको अगर आप किसी rupees के या किसी currency के symbol में दिखाना चाहरे हैं तो आप कैसे दिखाएंगी जैसे Indian currency का जो symbol होता है वो rupees होता है और American currency का जो symbol होता है वो dollar होता है तो जैसे भी आप दिखाना चाहें वो दिखा सकते हैं जैसे माल लीजे मैंने यहाँ पर type किया 123 कुछ भी आप number type कर दीजिए ठीक है अब इनको मु जैसे क्लिक करूँगा तो आप देखेंगे same जो कि number format में option आ रहे थे वही सारे यहाँ पर भी आ रहे हैं sample में आपको दिखाएगा point के बाद आप कितनी values दिखाना चाहरे हैं अगर negative positive होगा तो आप कैसे दिखाएंगे लेकिन साथी साथ में यहाँ पर एक currency का symbol भी add हो चु हैं आप अपने हिसाब से अपनी country को select करके जो है show करा सकते हैं यहाँ पर Indian currency के भी बहुत सारे symbol available हैं पंजाबी, उडिया, नेपाली, सिद्धी, तमील यह बहुत सारी currency के अलग-अलग symbol होते हैं तो आप इन में से जो भी use करना चाहें कर सकते हैं फिलाल हमारे लिए हिंदी इसलिए हम हिंदी को choose करेंगे और उसके बाद okay बटन को press कर देंगे तो आप देखेंगे कि आपके numbers के साथ साथ में currency का symbol भी add हो चुका है और साथ ही साथ चुकि मैंने अभी कहा था कि points के बाद मुझे 2 digits तक दिखाने इसलिए points के बाद 2 digits तक आ चुके हैं अगर आप चाह करेंगे कि points के बाद कोई भी value यहां पर नजर नहीं आएगी ठीक है इसके बाद हम सीखते है accounting accounting का मतलब होता है कि आप अपने numbers को accounting format में दिखाना चाहा रहे हैं तो accounting format कैसा होता है जैसे मैं कोई number type कर देता हूं यही है number जो मैंने type किया था मैं कोई भी number type को लेता हूं मैं उसके बाद मैं अपने data को select करता हूं अब अगर मैं accounting यूज करना चाह रहा हूं तो मैं दुबारा करूंगा control 1 और इसके बाद यहां से select करूंगा accounting आप देखेंगी कि जो options आपके number currency के अंदर आ रहे थे वही options आपके accounting के अंदर भी आ रहे हैं आपके currency में और आपके accounting में ज्यादा फर्क नहीं होता जैसे आपकी currency होती है वैसे आपकी accounting धी होती है आप accounting के अंदर भी अपनी जरूरत के अनुसार से आप अपनी currency को दिखा सकते हैं वैसे माल लेजे मैंने आपकोई भी currency चूज कर ली और उसके बाद मैंने okay किया आप देखेंगे जैसे आपकी accounting है आपकी currency है मैं कोई Indian currency लेता हूं इंडियन करणसी चूँकर हम इंडियन है तो हम इंडियन करणसी लेंगे ठीक है तो मैं चूज करता हूँ अपनी इंडियन करणसी और यह देखने क्रीज धूंदना थोड़ा सा होता है कि इसलिए बार-बार आपकोशिश करें कि अपनी currency क चेंज न करें कमाराखी को सिलेक्ट करता हूं उसके बाद कि देखें कि यहां पर करनशी और अकाउंटिंग में दो फर्क होता है जहां पर सबसी पहला फ़रकी होता है कि currency के अंदर जो आपके currency के symbol होते हैं, वो आपकी value के साथ में दिखते हैं, जहांपर आपके accounting में, आपके sales के left side में दिखते हैं, यह देखिए, यह currency और accounting के अंदर पहला अंतर होता है, और दूसरा अंतर होता है, जहांपर अगर आप किसी currency के अंदर आप 0 लिखेंगे तो क्या होगा कि आपके 0 के साथ में यह currency का symbol दिखाएगा लेकिन अगर आप accounting के अंदर कहीं 0 लिखेंगे तो वो उसको जो है as a dash दिखाएगा यह दो अंतर होता है currency और accounting symbol के अंदर ठीक है चलिए सिखते हैं अब next date options का use करना अब date options का मतलब होता है कि जब भी अगर आप Excel के अंदर कोई number type करते हैं तो आप चाहें तो उस number को date में भी show करा सकते हैं यह date के ऊपर मैंने अपनी एक बहुत ही अच्छी video बनाई हुए है जहां पर आप date और time से related सारी चीज़े जान सकते हैं कि date क्या होता है date की starting कैसे होती है date को अगर हम कोई number type करते हैं तो date में कैसे convert हो जाता है क्या process होता है यह सारा चीज जो है मैंने उस video के अंदर बताया हुआ है मैं आपको उस video का link अपनी इस video के description में डाल दूँगा आप वहां से जाकर सीख सकते है date और time की बहुत खुबसूरत video है फिलाल अगर मैं यहाँ पर कोई date type करता हूं मैं date type करने के लिए shortcut की यूज़ करता हूं control colon enter करूंगा तो आप देखें कि यहाँ पर date automatically आज़ागी date आई है कि पहले जो आ रहा है वो है month जो कि आप देख सकते हैं 12th month जो कि December चल रहा है आज date है 21 यानि कि 21 December महीना साल है 2018 यानि कि इस date का जो proper format है वो है 12-21-2018 मतलब 21 December 2018 अब अगर मालीजे मैं इसको copy paste कर देता हूं तो यह क्या करेगा अपनी date को continuous range में allocate कर देगा और चलते हैं अब इसके उपर formatting apply करते हैं क्योंकि यह date का format है यह default format है अगर मुझे इसको किसी और तरीके से दिखाना है तो मैं इसको दिखा सकता हूं उसके लिए मैं करूंगा उसके इसाब से sample में दिखाएगा कि आप अगर okay करेंगे तो आपकी जितनी यह date selected है यह सारी इस तरीके से नजर आएंगे मैंने कर दिया okay अब आप देखेंगे कि आपकी जो date का format है सबका वह ऐसा हो गया बड़ा format हो चुगा अगर किसी और format में दिखाना है तो आप वह भी दिखा सकते हैं जैसे माल लीजिए मैं यह वाला format दिखाना चाहरा हूँ यह वाला उसके बाद मैं okay करूँगा तो आप देखेंगे इस format में भी यह नजर आएगा तो यहां पर date से भी related बहुत सारे options हैं जहां पर आप अपनी जरूरत के इंसार अपनी formatting चूज कर सकते हैं और दिखा सकते ह यहां पर location भी है कि आप कौन कौन सी country की जो हिसाब सी date or time denote करवाना चाहरे है तो आप वह भी denote करवा सकते हैं default United States होता है तो हम इसको ही choose करेंगे और उसके बाद okay कर देंगे तो आपका जैसा भी format होगा वैसा आपका date or time नजर आ जाएगा देखने हैं बहुत खुबसूरत तरीके से आप अपने data की formatting कर सकते हैं Excel के अंदर मैं इस video को यहीं पर finish कर रहा हूँ क्योंकि अगर मैं इस video को आगे continue करूँगा तो यह video जो है बहुत ज्यादा बढ़ी हो जाएगे इसलिए मैं अपनी बाकी बचे वे number format के features को अपनी next video में बताऊंगा तब तक के लिए goodbye और goodbye बोलने से पहले अगर आपको यह video पसंद आई हो तो आप इस video को like कर दें अपने दोस्तों के साथ share कर दें और अगर अभी तक आपने मेरे channel को subscribe नहीं किया है तो जरूर कर लें क्योंकि next video जह है वो और भी खास होने वाली है number formatting के उपर तब तक के लिए goodbye